एक मार्श से 7 मार्श तक चलने वाले सब्ता के अंत में 7 मार्श को जन और शुदी दिवस ही बनाया जाएगा जिसमें प्रधान मंत्री देश भर में जन और शुदी से जुड़े लोगों के साथ संबाद करेंगे। हमारे संबादाता रिश कुमार ने जन और शुदी परियोजना की सफलता पर केंद्रियो रसायन और उर्वरक राज्यमंत्री मंसुख मांडविया से बात चितों के लिए सस्ती दवाईया हों इसके लिए सरकार ने जो मोहिम शुरू की थी आज वो कितनी आगे बड़ी है प् अब तक इस पूरी मोहिम को हम देखें तो काफी सफलता से आप लोग आगे बड़े हैं आपके इसाब से यह जो लक्ष थे जो यूजनाय थी कितना आगे बड़ी है और अब तक हम कहां पहुंचे है मुझे खुशे है कि मोधी जी के नेत्रुतों में जब 2004 में मोधी वन ग बात कही थी कि देश के कोई गरिब बीना दवाय मिलने से मुरुत्यू की नौबत नहीं आनी चाहिए इस बात में से यह जनरश्वदी परियोजना निकली हुई है मुझे खुशी हो रही है कि देश में 700 डिस्टिक, 728 कूल मिला के देश में डिस्टिक है उसमें से 700 डिस्टिक में हमारी प्रेजन्ट है और 6200 जनरश्वदी स्टॉर है पर डेट धाई से 3 लाख लोग जनरश्वदी स्टॉर की मुलाकत लेते हैं हमारा बास्केट है आज 750 मेडिसिन और 72 मेडिकल डिवाइस आज जनरश्वदी स्टॉर पर उपलब्द है युवाओं की जो भूमिका है इसमें रोजगार को लेकर वो काफी आगे दिखाई देती है और साथी साथ इसमें अगर महिलाओं का हम जिक्र कर लें तो महिला शशक्ती करण भी इसमें जुड़ा है क्या आपका सही प्रश्ण है क्योंकि कोई भी कारवबार चालू होता है तो रोजगारी का सर्जन होता है 6200 जनावश्वदी के अंद्रा चल रहा है एक जनावश्वदी के अंद्रा पर मीनिमुम चार लोग काम करें तो भी 25,000 लोगों को उसमें प्रत्यक्ष रोजगारी मिली मतलब 25,000 लोग एक फेमिली में चार पांट लोग हो तो सववा लाख लोग मतलब एक सारा टाउन जैसे लोग वो एक उसकी आजीविका चल गए ये बहुत बड़ी बात है युवाओ को रोजगार भी मिला और युवाओ को काम भी मिला और गरीबों को सस्ती दवा भी मिली उसमें कई महिलाओं ने भी जनवश्वदी स्टोर शरू किया है कई महिला व्यापक अभ्यान के तोर पर उसमें काम में लगी हुई तीसरा महिलाओ के लिए ये परियोजना इसलिए एक आशिरवाद रूप साबित हुई है प्रधार मंत्री जी ने कहा था कि देश में सभी महिलाओ की हाईजेनिक सिट्रेशन को देखना चाहिए तो हाईजेनिक सिट्रेशन को फिलफुल करने के लिए हमने सेनेटरी पेड उपलब्द कराया है और जो बायो डिकेड़ेबल सेनेटरी पेड आज हम वन रूपीज में महिलाओ को उपलब्द करवा रहा है केवल चार महिने पहले हमने ये स्कीम लॉंच किया आज तीन करोड सेनेटरी पेड बेचा गया है कहते हैं किसी भी काम को तभी और ज़्यादा सफल बनाया जा सकता है जब वो जन जन तक पहुँचे चुकि जन आर्योग में जन जुड़ा हुआ है तो इसकी प्रचार प्रसार को लेकर आप लोग किस तरीके से काम करना चाहते हैं क्या क्या योजना है उसमें जनता तक ये परियोजना पहुँचे है जैन्रीक मेडिसीन के संदर में लोगों को अवेरनेस बने तो हमने तई किया कि हमें जन आखशुदी सप्ता मनाना है प्रेवियस लास्ट साल में भी हमने जन आखशुदी सप्ता मनाया था और साथ मार्च को हम जन आखशुदी सप्ता मना रहे है पहली मार्च से हमने शरू किया है और साथ मार्च तक चलेगा उसमें क्या हम करते हैं, हमारे जनावस्दी स्टोर वाले मेडिकल केम्प लगाते हैं और जनावस्दी के बारे में पब्लिक अवेर्नेस करते हैं डॉक्टर के मुलाकात करते हैं, मीटिंग करते हैं, पब्लिक अवेर्नेस करते हैं स्कूल और कोलेज में हमारे जनावस्षदी स्टोर वाले जाते हैं और वहाँ अवेर्नेस कारेकरम करते हैं पदियात्रा निकालते हैं अवेर्नेस कारेकरम करते हैं पब्लिक प्लेस हैं वहाँ पत्रिका लेके जाते हैं अवेर्नेस कारेकरम करते हैं और 7 मार्च के दिन प्रधान मंत्री जी स्वयम वीडियो कॉन्फरेंस के माध्यम से सभी स्टोर पर लाभारतियों के साथ चो बेनिफिश्रीज है उसके साथ समवात करेंगे, उसके ओनर के साथ समवात करेंगे, बेनिफिश्रीज के साथ समवात करेंगे और ऐसा करने से एक पब्लिक में व्यापक उसके संदर में अवेरनेस होती है तो हमने बात की मनसुक मांडवय जी से उन्होंने कहा कि गरीबों के लिए टास्क बड़ी बात है क्योंकि देश में जब गरीबों के लिए कुछ टास्क होंगे तो ज़रूर सब के साथ मिलकर सबका विकास होगा कैमर मैं दुबे के साथ रिशी कुमार डेडी न्यूस दिल्ली